So hello everybody, in this lecture we will learn about the bricks. सबसे पहले हम देखेंगे BRICKS किस किस चीज़ से मिलके बनी होती है और जो चीज़ें उसके अंदर डली होती हैं वो क्या क्या काम आती है। तो देखो BRICKS जो होती हैं उनके अगर मैं कंपोजिशंस की बात करूँ तो सबसे पहले आप देखोगे सिलिका उसके अंदर प्रेजेंट होता है, जो कि सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है। और मैं आपको बताऊं कि सिलिका सबसे ज़्यादा मात्रा में क्यों प्रेजेंट होता है, क्योंकि जब हम ब्रिक बनाते हैं तो हम मिट्टी ना ज़मीन से उठाते हैं, तो ज़मीन से उठाई हुई मिट्टी के अंदर सिलिका ऑलरेडी ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है। That's why you can say the amount of silica in brick 50 से 60% होगा। उसके बाद में और क्या होगा, एलुमिना होगा। इनका काम क्या क्या होता है वो अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तो एलुमिना 20 से 30% आपका प्रेजेंट होना चाहिए एक स्टैंडर्ड ब्रिक के अंदर। ये कम और ज़्यादा हो जाता है, लेकिन स्टैंडर्ड की बात हो रही है यहाँ पे। कम और ज़्यादा क्यों करते हैं, हमारी ज़रूरत के हिसाब से हम इनको कम और ज़्यादा कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे अभी हम एक स्टैंडर्ड कंपोजिशंस की बात कर रहे हैं। तो जो एलुमिना की परसेंटेज है वो 20 से 30% होनी चाहिए। आयरन ऑक्साइड या ऑक्साइड्स ऑफ आयरन जो कि 5 से 6% आपको प्रेजेंट होना चाहिए। और लाइम होना चाहिए, लाइम का मतलब होता है कैल्शियम ऑक्साइड, वो 4 से 5% इसके अंदर प्रेजेंट होना चाहिए। मैग्नीशिया जो कि 1% से कम रहना चाहिए। तो ये है होता है मेजर कंपोजिशन। अब क्या होता है कि कई बार हमें कंफ्यूजन हो जाती है किसके बीच में, कि सीमेंट के कंपोजिशंस के बीच में और ब्रिक के कंपोजिशंस के बीच में। तो मैं एक तरफ आपको यहाँ पे सीमेंट के कंपोजिशंस के बारे में बता देता हूँ, तो आपको कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगी। देखो सीमेंट के अंदर जो कंपोजिशंस होते हैं वो क्या क्या होते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे कि सीमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ प्रेजेंट होगी। ठीक है, जैसे ब्रिक के अंदर हमें सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ देखने को मिल रही है, है ना, तो यहाँ पे हमें सिलिका देखने को मिल रही है। तो आपको जो सीमेंट होता है उसके अंदर सबसे ज़्यादा आपको लाइम देखने को मिलेगी, क्योंकि लाइम से ही आप सीमेंट को बनाते हो, जो कि आपकी बाइंडिंग प्रॉपर्टी सबसे अच्छी देगा। तो लाइम कितने परसेंट होगी आपके पास में सीमेंट के अंदर, हमें 62 टू 67% आपका लाइम प्रेजेंट होता है सीमेंट के अंदर। उसके बाद में सीमेंट में कौन सी चीज़ प्रेजेंट होगी, लाइम के बाद में हमें मिलेगा, लाइम के बाद हमें यहाँ पे सिलिका मिलेगा। ठीक है, ये मैं सीमेंट की बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक साथ इसलिए लिख रहा हूँ कि आपका कंफ्यूजन ना हो। तो सिलिका जो होगी वो प्रेजेंट होगी आपकी 17 से 25% के बीच में, 17 टू 25% आपकी सिलिका प्रेजेंट होगी सीमेंट के अंदर। उसके बाद में एलुमिना जो होगा, एल्यूमिनियम जो होगा वो कितना एलुमिना प्रेजेंट होगा सीमेंट के अंदर, तो यहाँ पे जो एलुमिना है वो 20 से 30% प्रेजेंट होता है। यहाँ पे 3 से लेके और 8% तक आपका सीमेंट के अंदर एलुमिना है। इसलिए don't confuse with the brick के कंपोजिशन एंड सीमेंट के कंपोजिशन एक साथ, इसीलिए मैं आपको लिख के दिखा रहा हूँ एक ही आपके पीपीटी के अंदर। नेक्स्ट आपका कैल्शियम सल्फेट, जिसको हम आ, क्या बोलते हैं, जिप्सम भी बोलते हैं, CaSO4, कितना होता है यहाँ पे 3 से 4% तक आपका कैल्शियम सल्फेट सल्फेट प्रेजेंट होता है। आयरन ऑक्साइड जो होता है वो Fe2O O three कितना प्रेजेंट होता है सीमेंट के अंदर? F E two O three जो कि तीन से चार परसेंट ये आपका आयरन ऑक्साइड प्रेजेंट होगा। तो आयरन ऑक्साइड के बाद में और क्या प्रेजेंट होता है? मैग्नीशियम सल्फर। तो आप बोल सकते हो मैग्नीशिया जो कि आपका एक से तीन परसेंट होता है, और सल्फर जो कि आपका एक से तीन परसेंट होता है। उसके बाद में एल्कलीज भी होते हैं यहाँ पे। एल्कलीज कुछ नहीं होते, एल्कलीज को आप बोल सकते हो के टू ओ या फिर आप बोल सकते हो एन ए टू ओ, मतलब पोटेशियम और सोडियम के ऑक्साइड्स होते हैं। कितने परसेंट होते हैं आपके? लेस देन वन परसेंट, एक परसेंट से कम, मतलब जीरो पॉइंट थ्री से एक परसेंट के बीच में होते हैं। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। सिलिका जो होता है वो पचास से साठ होता है, सबसे ज़्यादा सिलिका प्रेजेंट होता है ब्रिक के अंदर, और लाइम सबसे ज़्यादा सीमेंट के अंदर लाइम प्रेजेंट होता है। सिलिका यहाँ पे सेवनटीन टू ट्वेंटी फाइव होता है और यहाँ पे लाइम चार से पाँच परसेंट ही प्रेजेंट होता है। तो दोनों के बीच में कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, that's why I write everything here. Let's move further. अब एक एक को हम देखेंगे कि एलुमिना जो होता है वो ब्रिक के अंदर क्या क्या काम करता है। I already told you everything about the cements, आप जाके देख सकते हो, प्ले लिस्ट में आपकी वीडियो पड़ी हुई है। तो एलुमिना जो होता है वो उसका मेजर फंक्शन क्या होता है? तो एलुमिना का अगर मैं ब्रिक के अंदर फंक्शन देखूँ, जो कि कितना परसेंट से कितना परसेंट मैंने बताया था आपको, ट्वेंटी से थर्टी परसेंट तक प्रेजेंट होता है, ठीक है। एलुमिना सबसे ज़्यादा तो सिलिका ही होता है, लेकिन एलुमिना का जो दो काम होते हैं मेजरली, पहला प्लास्टिसिटी प्रोवाइड कराता है। प्लास्टिसिटी का मतलब क्या है कि जब आप मिट्टी को निकालो, उसमें पानी मिलाओ, तो पानी मिलाने से उसको सांचे में डालने तक, मतलब मोल्ड करने तक उसकी एक प्लास्टिसिटी, एक मुड़ने और मुड़ने की एक प्रॉपर्टी बनी रहे, वो इजीली एक जगह से दूसरी जगह मुड़ जा सके, इजीली वो शेप ले सके, शेप और साइज़ आप उसको दे सको। तो सबसे ज़्यादा इम्पार्ट प्लास्टिसिटी आपका एलुमिना करता है, जो कि बीस से तीस परसेंट तक प्रेजेंट होता है आपके एक अच्छे ब्रिक के अंदर, ठीक है। अब एक और काम होता है एलुमिना का। देखो जितना ज़्यादा एलुमिना होगा सीमेंट के अंदर भी ये फायर रेजिस्टिंग का काम कर रहा था कि अगर आपको एक ऐसी ब्रिक बनानी है जिसके अंदर जो ब्रिक सबसे ज़्यादा फायर को रेजिस्ट कर पाए, उसके अंदर हम एलुमिना का इंक्रीज कर देते हैं, तीस से पैंतीस तक उसको बढ़ा देते हैं। मतलब अगर आप एलुमिना बढ़ा देते हो तो फायर रेजिस्टिविटी भी बढ़ जाती है आपकी ब्रिक की। अगर ये ज़्यादा मात्रा में मिल जाए, मतलब पैंतीस से भी कुछ ज़्यादा ही अगर आप डाल दो, तो ये क्या करता है, श्रिंकेज कर देता है, मतलब श्रिंक कर देता है। आपकी जो साइज़ होती है मोल्ड के अंदर वो छोटी हो जाती है, ब्रिक जो होती है वो छोटी हो जाती है और ड्राई करने के बाद में। उसके बाद में सिलिका की बात करें जो कि सबसे ज़्यादा होता है आपका पचास से साठ परसेंट के बीच में आप सिलिका डाल सकते हो। तो ये क्या करता है, सिलिका अगर आपने डाला है तो ये क्रैकिंग को प्रिवेंट करता है, श्रिंकिंग को प्रिवेंट करता है और एक यूनिफॉर्म शेप और साइज़ आपको प्रोवाइड करता है। याद रखना, यूनिफॉर्म शेप एंड साइज़ आपको देगा। अगर ये एक्सेस मात्रा में प्रेजेंट हो जाए तो एक कोहेशन को, मतलब मैं इजीली समझाता हूँ, अगर सिलिका ज़्यादा डाल दोगे तो आपकी जो पचास साठ परसेंट से ज़्यादा डाल दिए तो आपका जो ब्रिक होगा वो हद से ज़्यादा क्या हो जाएगा, ब्रिटल हो जाएगा, मतलब हद से ज़्यादा उसके अंदर ब्रिटलनेस आ जाएगी। तो एलुमिना आप कितना रखते हो, बीस से तीस परसेंट रखते हो, और तीस परसेंट से आप पैंतीस परसेंट तक भी ले जा सकते हो। किस चीज़ के लिए, इसको फायर रेजिस्टिंग ब्रिक बनाने के लिए। लेकिन जो सिलिका होता है वो साठ परसेंट तक ही आपको रखना है, जो कि आपको यूनिफॉर्म शेप देने के काम आता है और ये प्लास्टिसिटी देने के काम आता है और एक फायर रेजिस्टिविटी भी मतलब प्रोड्यूस करता है। सुखाने के बाद में अगर ज़्यादा प्रेजेंट होगा तो श्रिंकेज क्रिएट करता है, ये ज़्यादा प्रेजेंट होगा तो ब्रिक को बहुत ज़्यादा ब्रिटल बना देगा। तो this is the thing which you have to always remember. उसके बाद हम चार से पाँच परसेंट की लाइम के ऊपर आते हैं। यहाँ पे लाइम जो होता है सी ए ओ, आपको पता है ना, कैल्शियम ऑक्साइड। सीमेंट के अंदर लाइम सबसे ज़्यादा होता था sixty two to sixty seven percent, और यहाँ पे चार से पाँच परसेंट लाइम प्रेजेंट होता है ब्रिक के अंदर। ये श्रिंकेज से बचाता है, क्या करता है, श्रिंकेज से बचाता है। मैक्सिमम जो इंग्रेडिएंट है वो श्रिंकेज से बचाते हैं। अगर ज़्यादा हो जाता है तो ये मेल्ट करना स्टार्ट कर देती है ब्रिक। अगर आपने लाइम को इंक्रीज़ कर दिया बहुत ज़्यादा तो आप टाइम के साथ में आपकी जो BRICKS होती है वो मेल्टिंग के प्रोसेस में आ जाती हैं। तो याद रखना इसका काम होता है श्रिंकेज से बचाना, ज़्यादा हो गया पाँच परसेंट से तो ये मेल्ट कर देगा, ठीक है, क्योंकि इस तरीके से ये इसकी जो लेयर्स होती है BRICKS की वो हटने लगती है। उसके बाद आपका आयरन होता है। आयरन किस फॉर्म में डाला जाता है? आयरन ऑक्साइड की फॉर्म में डाला जाता है। क्या काम करता है? आयरन ऑक्साइड का बेसिक काम जो होता है वो लाइम को सिलिका से मिलाने का काम होता है। अगर लाइम को सिलिका को दोनों को रखोगे वो एक दूसरे से मिल नहीं पाते हैं, तो आप उसमें थोड़ा सा आयरन ऑक्साइड डालोगे तो आयरन ऑक्साइड डालने की वजह से वहाँ पे एक कैटलिस्ट की तरह काम करता है आयरन ऑक्साइड, फिर वो उसको मिलाने का काम करता है। कितना परसेंट डाला जाता है आयरन ऑक्साइड? पाँच से छः परसेंट आप आयरन ऑक्साइड डालोगे, पाँच से लेके छः परसेंट तक। तो याद रखना है लाइम जो होता है वो क्या काम करता है, आपकी श्रिंकेज से बचाता है, और आयरन ऑक्साइड ज़्यादा होता है जो कि लाइम को सिलिका से मिलाने का काम करता है। क्वेश्चन आए कि लाइम को सिलिका से मिलाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, तो iron oxide is responsible for mixing the lime and silica. I hope you got the point. Next is the magnesia. Magnesia एक परसेंट से कम डाला जाता है, ये येलोइश कलर देता है। देखो आयरन ऑक्साइड का एक और काम था, ये रेड कलर देता था, है ना। अगर कोई पूछे कि रेड कलर क्यों होता है, तो because of the iron oxide जो कि आपका पाँच से छः परसेंट होता है, और लाइम जो होता है वो चार से पाँच परसेंट होता है, ठीक है। मैग्नीशिया एक परसेंट से कम होता है, एक परसेंट से भी कम होता है। तो लाइम जो होता है वो आपने देखा क्या काम करता था, श्रिंकेज से बचाता था, और ज़्यादा हो जाता था तो मेल्टिंग, मेल्ट करना स्टार्ट कर देता था। मैग्नीशिया जो होता है वो येलोइश कलर देता है, अगर ज़्यादा हो जाए, ज़्यादा हो जाए तो क्या करेगा, ये प्रिवेंट करता है श्रिंकेज से, अगर ज़्यादा हो जाए तो डिके करेगा, वही मेल्टिंग जैसा ही कुछ बिहेवियर ये भी शो करेगा। तो लाइम के अंदर भी यही हो रहा है। देखो लाइम मैंने बताया चार से पाँच परसेंट हुआ, आयरन ऑक्साइड पाँच से छः परसेंट हुआ, तो सबसे ज़्यादा सिलिका होता है। उसके बाद में सिलिका के बाद एल्यूमिनियम होता है बीस से तीस परसेंट, उसके बाद में आयरन ऑक्साइड होता है, उसके बाद में लाइम होता है, उसके बाद में आपका कौन होता है, उसके बाद में मैग्नीशिया होता है एक परसेंट से कम। ये काम क्या-क्या होते हैं मैंने बता दिया कि मेल्ट करने का काम आपका लाइम करता है, श्रिंकेज से बचाने के लिए सारे ही मैक्सिमम रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और अगर मैं पूछूं कि सबसे ज़्यादा ब्रिटलनेस कौन पैदा करता है एक्सेस में होने पे, तो सिलिका। अब देखो यहाँ पे तो मैंने एक टेबल बना के बता दिया कि इतना परसेंट होता है, उसका काम ये होता है। तो देखो सबसे पहले सिलिका जो होता है वो पचास से साठ परसेंट होता है, उसके बाद एलुमिना होता है, उसके बाद लाइम होता है, उसके बाद में यहाँ बोल सकते हो कि पाँच से छः आयरन ऑक्साइड होता है, उसके बाद में मैग्नीशिया होता है। ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो लाइम और आयरन ऑक्साइड एक जैसे ही परसेंटेज पे प्रेजेंट होते हैं। काम क्या होता है, फ्यूज़ करने का काम होता है, मटेरियल्स को बाइंड, पार्टिकल्स को टुगेदर बाइंड, ये एक सीमेंटिंग प्रॉपर्टी शो करता है, इसलिए पार्टिकल्स को एक साथ बांधने का काम भी लाइम का होता है।
आयरन ऑक्साइड का काम क्या करता है, लाइम और सिलिका को बाइंड करने का काम आयरन ऑक्साइड करता है और रेड कलर प्रोवाइड करने का, ये येलो कलर प्रोवाइड करने का काम मैग्नीशिया का होता है। तो सबसे ज़्यादा कौन होता है मात्रा में प्रेजेंट, तो सिलिका सबसे ज़्यादा होता है। उससे कम कौन होता है, उससे ज़्यादा आपका एलुमिना होता है। उससे कम प्रेजेंट कौन होता है, एलुमिना के बाद में आपका प्रेजेंस होता है आपका छः परसेंट तक आयरन ऑक्साइड, आयरन बोल सकते हो। उससे कम कौन होता है, उसके बाद आयरन के बाद में आपका सी ए ओ मतलब लाइम आता है। और उससे सबसे कम कौन होता है, तो मैग्नीशिया सबसे कम होता है। तो सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट सिलिका, उससे कम एलुमिना, उससे कम आयरन, ठीक है। ये तो आपको याद रखना है। ये कितना होता है, सिलिका आपका पचास से साठ परसेंट तक प्रेजेंट होता है। एलुमिना जो होता है वो पैंतीस तक होता है। अगर आपको हाई फायर रेजिस्टेंस चाहिए तो बीस से लेके पैंतीस परसेंट तक आप डाल सकते हो। आयरन जो होता है पाँच से छः परसेंट तक होता है। उसके बाद में आपका लाइम होता है, लाइम कितना होता है, पाँच से चार परसेंट तक, चार से पाँच परसेंट तक। लाइम के बाद मैग्नीशिया होता है जो कि आपका एक परसेंट से कम होता है। तो लाइम का काम क्या होता है, लाइम बाइंड करता है और एक तरीके से एक श्रिंकेज से बचाने का काम करता है। और आयरन ऑक्साइड का काम होता है रेड कलर देना और सिलिका को लाइम से मिलाने का काम भी कैटलिस्ट की तरह आयरन ऑक्साइड करता है। एलुमिना प्लास्टिसिटी देता है, ज़्यादा हो जाता है एलुमिना तो भी प्रॉब्लम हो जाती है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर श्रिंकेज आ जाती है। और एलुमिना एक फायर रेजिस्टिविटी भी आपको प्रोवाइड करता है। I hope आपको सारे फंक्शन समझ आ गए होंगे। सिलिका सबसे ज़्यादा, एलुमिना उससे कम, उससे कम आयरन, उससे कम लाइम, उससे कम magnesia. I would like to repeat again, silica सबसे ज़्यादा जो कि पचास से साठ परसेंट होता है, एलुमिना उससे कम जो कि बीस से तीस परसेंट होता है, आयरन ऑक्साइड उससे कम जो कि आपका आप बोल सकते हो पाँच से छः परसेंट होता है, लाइम उससे कम जो कि आपका चार से पाँच परसेंट होता है, मैग्नीशिया सबसे कम। और मैग्नीशिया इसलिए प्रेजेंट होता है कि थोड़ा सा येलो टिंट मिले आपको, ठीक है। तो ये फंक्शन हो गई, ये परसेंटेज हो गई। सीमेंट के अंदर क्या क्या होता है वो भी आपको याद रखना है, जिससे आपको कंफ्यूजन क्रिएट ना हो कभी भी। देखो सीमेंट के अंदर लाइम सबसे ज़्यादा होता है, जो कि देखो सबसे ज़्यादा लाइम के अंदर, लाइम के अंदर आ, मतलब सीमेंट के अंदर लाइम होता है कितना, sixty two to sixty seven percent. और वही लाइम आपका अगर मैं ब्रिक में देखूँ तो कितना परसेंट होता है, सिर्फ पाँच परसेंट तक होता है, जो कि आपका सिर्फ पाँच परसेंट तक प्रेजेंट होता है। और सिलिका यहाँ पे कितना परसेंट होता है, यहाँ पे सिलिका आप सत्रह से पच्चीस मान लो, यहाँ पे आप पचास से साठ परसेंट पकड़ लो। उसके बाद में यहाँ पे एलुमिना तीन से आठ परसेंट होता है, यहाँ पे बीस से तीस परसेंट या पैंतीस परसेंट तक भी एक्सटेंड हो जाता है। उसके बाद में C S O four gypsum जो कि आपको डालना ही होता है, जो कि एक तरीके से ब्रिक में प्रेजेंट नहीं हो सकता है, क्योंकि ये बाइंडिंग प्रॉपर्टीज़ को घटा देता है कि सेट जल्दी ना हो, सीमेंट इसलिए होता है। अगर ऐसा हम ब्रिक में डाल दें तो ब्रिक की जो मोल्ड होगी वो रखी रखी रहे, बहुत दिन हो जाएंगे उसको रखे हुए। उसके बाद में यहाँ पे आयरन जो होता है वो कितना होता है, वो भी आपका जिप्सम के बराबर ही होता है, तीन से चार परसेंट। और यहाँ पे जो आयरन होता है वो पाँच से छः परसेंट होता है। उसके बाद मैग्नीशिया होता है एक परसेंट से कम, और यहाँ पे एक से लेकर तीन परसेंट तक होता है। सल्फर भी नहीं प्रेजेंट होता ब्रिक में, यहाँ पे सल्फर प्रेजेंट हो, होता है जो कि एक से तीन परसेंट तक होता है। एल्कलीज नहीं प्रेजेंट होती, एक तरीके से इंप्योरिटीज होती हैं फॉर BRICKS. तो ये डिफरेंस आपको याद रखना है यार, ठीक है। इनके फंक्शन याद रखना है, इनके कितना परसेंटेज होता है वो।
अब कुछ हार्मफुल BRICKS के अंदर इंग्रेडिएंट्स होते हैं। कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो कि हार्मफुल होते हैं किसी भी एक ब्रिक के लिए? तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट अगर मैं बात करूँ तो लाइम। देखो लाइम होता है एक तो सी ए ओ, ये तो चलेगा, इसका तो काम ही क्या है, ये एक तरीके से बाइंडिंग प्रॉपर्टी देता है पार्टिकल्स के बीच में। और आयरन कितना परसेंट होता है लाइम, परसेंटेज याद रखनी है आपको यार, है ना, घुमा फिरा के परसेंटेज याद करवा रहा हूँ मैं आपको। चार से लेके पाँच परसेंट तक लाइम होता है। लेकिन लाइम तो ठीक है, लेकिन सी ए ओ को अगर मैं एस टू ओ से मिला दूँ तो क्या बनेगा यहाँ पे, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस बनेगा। इसको स्लिक लाइम होता है। अगर स्लिक लाइम अगर आपने डाल दिया ब्रिक के अंदर तो वहाँ पे स्लिकिंग होगी, ब्रिक आपकी मजबूत नहीं बनेगी, स्ट्रेंथ जो चाहिए वो नहीं आएगी। आयरन तो ठीक है, F E two O three होता है ब्रिक के अंदर, कितना, पाँच से छः परसेंट तक। काम क्या होता है, एक तरीके से कैटलिस्ट की तरह काम करता है, बाइंडिंग अच्छा देता है सिलिका और लाइम के बीच में। ओके, सिलिका और लाइम के बीच में एक अच्छा आपको बाइंडिंग प्रोवाइड करता है एफ ई टू ओ थ्री। लेकिन अगर ये पायराइट की फॉर्म में प्रेजेंट हुआ तो ये ब्रेक करना स्टार्ट कर देगा पार्टिकल्स को। एल्कलीज क्या होते हैं, एल्कलीज का मतलब होता है कि आपके सोडियम के ऑक्साइड और पोटेशियम के ऑक्साइड्स को हम एल्कलीज बोलते हैं। ये ऑक्साइड्स जो होते हैं वो आपका क्या करते हैं, एन ए टू ओ यहाँ लिख दिया मैंने, के टू ओ यहाँ लिख दिया। ये ऑक्साइड्स बेसिकली आपका, अगर ऑक्साइड्स की मात्रा ज़्यादा होगी तो एफ्लोरेसेंस ज़्यादा होगी। एफ्लोरेसेंस क्या होता है अभी हम समझेंगे। आपने अगर मैं कॉमन एग्जाम्पल के तौर पे बताऊं, आपने देखा होगा सफ़ेद सफ़ेद धब्बे आ जाते हैं ना ईंट पे, उसको एफ्लोरेसेंस एल्कलीज की वजह से होता है। ऑर्गेनिक मैटर भी नहीं होना चाहिए, उससे स्ट्रेंथ कम हो जाती है। वेजिटेटिव मैटर भी नहीं होना चाहिए, वेजिटेबल्स होंगे तो भी स्ट्रेंथ कम हो जाती है। स्टोन और पेबल्स भी नहीं होने चाहिए। क्यों नहीं होने चाहिए स्टोन पेबल? फॉर एग्जाम्पल ये एक ब्रिक है, ठीक है, यहाँ पे कोई एक स्टोन है, आपने लगा दी इस ब्रिक को, मान लो पाँच छः स्टोन ऐसे थे, यहाँ पे भी था, यहाँ पे भी है, ठीक है, छोटे छोटे स्टोन हैं। कुछ दिन बाद में स्टोन निकल के गिर गया, बाहर आ गया स्टोन, क्या हो गया, बाहर आ गया ब्रिक से। तो यहाँ पे एक क्या आ जाएगी, कैविटी आ जाएगी, और वो कैविटी इस ब्रिक की स्ट्रेंथ को लूज कर देगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि किस तरीके से मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। तो चार स्टेप कैरी आउट करते हैं। सबसे पहला स्टेप होता है preparation of the clay, clay को बनाना। क्ले क्या होता है, क्ले वो एक पेस्ट होता है जिसकी वजह से ब्रिक बनती है, और उसके अंदर ही इंग्रेडिएंट्स होता है। क्या क्ले ही के ही इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको स्टार्टिंग में बताए थे। स्टैंडर्ड ब्रिक के अंदर क्या होता है, सिलिका का होता है पचास से साठ, दोबारा बता रहा हूँ, एल्यूमिना का बीस से तीस होता है। और उसके बाद में हमने देखा था कि आयरन का होता है, आयरन ऑक्साइड का कितना होता है, पाँच से छः परसेंट। आयरन के बाद में लाइम का देखा था जो कि बाइंडिंग प्रॉपर्टी देता है चार से पाँच परसेंट। आयरन ऑक्साइड्स के बाद में हमने देखा था मैग्नीशिया का एक परसेंट से कम होता है। तो उस क्ले के ही इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बताए थे, ठीक है। तो प्रिपरेशन ऑफ क्ले, क्ले बनाते हैं सबसे पहले, फिर उसको मोल्ड करते हैं, सांचे में डालते हैं, फिर उसको सुखाते हैं, फिर उसके बाद में उसको बर्न करते हैं, फिर आपको मिल जाती है। तो सबसे पहला स्टेप देखते हैं प्रिपरेशन ऑफ क्ले कैसे की जाती है।
सबसे पहले अनसॉइलिंग करते हैं। अनसॉइलिंग का मतलब क्या होता है? फॉर एग्जांपल ये कोई एक ग्राउंड फ्लोर है, मतलब कोई एक ऐसी जगह जहाँ से आप मिट्टी निकालना चाहते हो, ज़मीन से ही निकालते हैं आप ब्रिक बनाने के लिए मिट्टी, जाते हो और 20 सेंटीमीटर तक खुदाई करते हो। कितने? 20 सेंटीमीटर तक। और उसके बीच नीचे जो 20 सेंटीमीटर के नीचे जो सरफेस आती है ना, उस सरफेस से मिट्टी खोदना स्टार्ट करते हो, उस सरफेस से मिट्टी खोदना स्टार्ट करते हो। तो जो पहला स्टेप होता है अनसॉइलिंग, उसका मतलब यही है कि 20 सेंटीमीटर की मिट्टी को आप रिमूव कर दो। अब अनसॉइलिंग के बाद में कितने सेंटीमीटर तक हम खोद सकते हैं? तो 60 सेंटीमीटर तक आप मिट्टी को खोद के बाहर निकाल सकते हो। ये क्वेश्चन कई बार आया है कि 20 के बाद कितने अंदर तक हम खोद सकते हैं, तो 60 सेंटीमीटर तक आप डग आउट कर सकते हो आपकी सॉइल को। तो दिस प्रोसेस 20 सेंटीमीटर की मिट्टी को निकालना, इसको ही हम अनसॉइलिंग करना बोलते हैं। I hope you got the point. What is the meaning of the unsoiling? When you remove the, uh, 20 centimetre soil, उसके बाद डिग करना मतलब खोद के मिट्टी को बाहर निकालना, उसके बाद क्लीन करना, उसके अंदर इम्प्योरिटीज, पेबल्स, स्टोन उसको हटाना, वेदरिंग मतलब धूप में उसको सुखा देना जिससे थोड़ा सा मॉइस्चर भी आ जाए उसके अंदर, ब्लेंड करना, ब्लेंड मतलब जो जो चीज़ें ज़रूरत है वो मिला देना, उसके बाद टेम्परिंग करना, टेम्परिंग का मतलब होता है कि आप उसको पगमिल से आप उसको जो आपने चीज़ डाली है वो अच्छे से एक एक पार्टिकल्स के बीच में मिल जाए। तो हम देखेंगे अनसॉइलिंग को। तो unsoiling is a process in which the top 20 centimetre of the soil removed as the part practically not possible to carry out the clean of the soil. तो मैंने बताया कि अनसॉइलिंग का मतलब है 20 सेंटीमीटर तक ऊपर वाली सॉइल को हटाने के बाद में आप डिग करना स्टार्ट करते हो, खोदना स्टार्ट करते हो। डिग आउट कर लिया, 60 सेंटीमीटर तक हम डिग कर सकते हैं, 60 से 120 सेंटीमीटर तक जा सकते हैं। क्लीन करने का मतलब जितने भी आपके ऑर्गेनिक स्टोन पेबल्स हैं उनको निकाल के हटा देना उस सॉइल में से। उसके बाद वेदरिंग, वेदरिंग में क्या होता है, हम इसको एक्सपोज कर देते हैं एटमॉस्फेयर से, जिससे क्या होता है कि एक सॉफ्टनिंग आ जाती है, सॉइल थोड़ी सॉफ्ट बन जाती है। फिर ब्लेंड करते हैं, ब्लेंड का मतलब है जो जो चीज़ें रिक्वायर होती हैं, बहुत ज़रूरी होती है, उनको हम मिला देते हैं कि भाई मान लो एलुमिना कम है, 35% से कम है, 20% से कम है, हमें फायर रेजिस्टिंग ब्रिक बनानी है, तो हम इस ब्लेंडिंग के प्रोसेस में ही उसके अंदर एलुमिना डाल देंगे। तो आपको दोबारा से मैं इंग्रेडिएंट याद दिला देता हूँ। सिलिका होता है 50 से 60%, एल्यूमिना होता है 20 से 30%, उसके बाद आयरन ऑक्साइड होता है आपका 5 से 6%, फिर लाइम होता है जो कि होता है 4 से 5%, फिर मैग्नीशिया होता है आपका 1% से कम। अगर इस प्रोपोर्शन में नहीं है तो ब्लेंडिंग में उनको डाल देते हैं। उसके बाद हम करते हैं टेम्परिंग, डाल दिया, मिला दिया ऊपर से। फिर टेम्परिंग का मतलब है मशीन में रख के एक एक पार्टिकल को पगमिल से, पगमिल एक मशीन होती है, कैसे दिखती है पगमिल, कुछ ऐसी दिखाई देती है आपकी पगमिल। इसमें डालने के बाद में ये घुमाया जाता है, घुमाने के बाद में सारी चीज़ें एक एक पार्टिकल से जॉइंट हो जाती है, मिल जाती है। उसके बाद मोल्डिंग, ये तो हो गया क्ले की प्रिपरेशन। अब मोल्डिंग, मोल्डिंग मतलब कि सांचे में उस क्ले को डाल के सुखाना। हम क्या करते हैं, एक मोल्ड लेते हैं, एक सांचा लेते हैं, जिसकी साइज़ 8 से 12 परसेंट आपकी ब्रिक की साइज़ से ज़्यादा होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जब तो एक standard size of the brick निकल के आएगी ना। और मोल्डिंग दो तरीके से हो सकती है, एक तो हैंड मोल्डिंग, एक होता है मैनुअली और एक होता है मशीन से। तो मोल्डिंग जो होती है हैंड मोल्डिंग, वो एक छोटे स्केल पे की जाती है, मशीन से थोड़े लार्ज स्केल पे जब हमें ब्रिक चाहिए होती है। हैंड मोल्डिंग क्या होती है, इसको देखो ध्यान से। दो तरीके से हैंड मोल्डिंग होती है, ग्राउंड पे रख के, जिससे आपको यूनिफॉर्म शेप नहीं मिलती है, क्योंकि ज़मीन बिल्कुल स्ट्रेट थोड़ी ना होगी, ज़मीन कहीं से ऊंची कहीं से नीची होगी। तो ग्राउंड मोल्डिंग नहीं करते हैं, अब छोड़ दो। टेबल मोल्डिंग तो एटलीस्ट आपको करनी चाहिए। इस पर क्या होता है, एक टेबल होती है, उस टेबल पे इस प्रोसेस को आप करते हो। इसको इस तरीके से देखो ध्यान से, क्ले डाला, क्ले से इसको हटाया, फिर निकाल लेना। तो this is called the moulding. ये किस पे हो रही है, ग्राउंड पे हो रही है, लेकिन अभी हम टेबल पे एटलीस्ट मोल्डिंग करते हैं मैनुअली भी। मशीन मोल्डिंग दो तरीके से होती है, एक सूखी मिट्टी के साथ में और एक पेस्ट बना के मिट्टी के साथ में, जिसको प्लास्टिक क्ले बोलते हैं, जिसको पेस्ट बना के आप मशीन में डालते हो क्ले को, उसको प्लास्टिक क्ले मशीन बोलते हैं। जिसमें सूखी मिट्टी और एक तरफ पानी डाल देते हो उसको ड्राई क्ले मशीन बोलते हैं। कुछ इस तरीके से होती है, वो अपने हिसाब से पानी ले लेती है ड्राई क्ले वाली कंडीशन में। अब बन गई भाई साहब मोल्ड से ब्रिक की स्ट्रक्चर। अब उसको ड्राई करते हैं। ड्राई का मतलब होता है कि उसको थोड़े दिन के लिए आप सुखाए, सुखाने के लिए वेदर में, मतलब पूरे के पूरे एटमॉस्फेयर में एक्सपोज करके रख देते हो। कितने दिन के लिए? फ्यू वीक्स के लिए, दो हफ्ते के लिए रख दिया। इसमें क्या है कि जो पानी है वो दो परसेंट पानी उड़ जाता है, ठीक है, और इसके अंदर एक स्ट्रेंथ आ जाती है, कितनी? 1.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से लेके 2.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर तक स्ट्रेंथ आपको ड्राइंग के दौरान ही मिल जाती है। क्वेश्चन कई बार पूछा है कि ड्राइंग में आपको कितनी स्ट्रेंथ मिल सकती है मैक्सिमम, तो 2.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आपको यहाँ पे स्ट्रेंथ मिल जाती है। तो ये आपको याद रखना है। बर्निंग में क्या होता है, सुखाने के बाद दो परसेंट पानी उड़ाने के बाद में हम बहुत बड़ी भट्टी में लाके इसको रख देते हैं। इसके बाद भी हार्ड होता है, गर्म होता है, बर्न होता है। कितनी टेम्परेचर तक होना चाहिए? एटलीस्ट आपको 900 से 1200 डिग्री टेम्परेचर आपको देना पड़ेगा। आपको पता है सीमेंट को कितना देते थे? 1400 degree Celsius clinkers of the cement देते थे। अब देखो क्वालिटी ऑफ गुड BRICKS क्या क्या होनी चाहिए। कम से कम टेबल मोल्डेड होनी चाहिए, should be uniform in shape. सबको पता है कि जब इसको स्टक करे, बजाए दो ईंटों को पकड़ के, तो वो मेटेलिक साउंड, मतलब ऐसा लगना चाहिए कि दो लोहे की रोड को बजाए बजा रहे हो। Bricks should be free from the voids, voids नहीं होने चाहिए, स्पेस नहीं होने चाहिए अंदर, ज़्यादा छोटे छोटे वॉइड्स, बड़े बड़े वॉइड्स नहीं होने चाहिए। कम से कम पानी पीना चाहिए ब्रिक का, सीधी बात है। वॉइड नहीं होंगे तो कम से कम पानी पिएगी, मतलब जितना ज़्यादा वाटर एब्जॉर्प्शन उतनी बेकार brick. Should not possess the stain, मतलब गंदगी, मतलब आप एफ्रोसेंस नहीं दिखना चाहिए सरफेस पे। अब जब आप स्क्रैच करो फिंगर से, मतलब आपको मान लो ये कोई ब्रिक दे दी मैंने और आपने इसको रगड़ा, अगर स्क्रैच दिख रहा है तो वो बेकार ब्रिक है, उसकी सरफेस झड़ के गिर जाएगी। अब देखो डिफरेंट टाइप ऑफ BRICKS किस तरीके से यूज़ की जाती है। Bricks are widely use in construction industry for the different purposes, बहुत अलग अलग पर्पज से यूज़ की जाती है। पहले देखो गुड क्वालिटी BRICKS होती हैं जिसको हम बोलते हैं फर्स्ट क्लास ब्रिक और सेकंड क्लास ब्रिक।
ये तो चलो ठीक है, ये तो हम अच्छे अच्छे काम में यूज़ करते हैं, लेकिन एक होती है आपकी थर्ड क्लास ब्रिक, इसको यूज़ नहीं भी करते हैं और कई जगह इसको यूज़ कर लेते हैं जहाँ पे आपको टेम्परेरी स्ट्रक्चर चाहिए होता है। Third class unburnt brick are use temporary structures. Okay, bricks also are use the architectural purpose to give the aesthetic appearance to the structure. अभी क्या चल रहा है आपने देखा होगा, जितने भी रेस्टोरेंट वगैरह होता है उसके अंदर हम पेंट नहीं करते ना पुट्टी करते, हम ब्रिक लगाते हैं बढ़िया वाली, और वो बहुत अच्छी दिखती है। तो ब्रिक का आजकल यूज़ होने लग गया एस्थेटिक लुक में भी। पहले स्ट्रेंथ देने के लिए ब्रिक, ब्रिक होती थी, अब स्ट्रेंथ एज वेल एज एक लुक के लिए भी ब्रिक को यूज़ करने लगे। तो जो लुक के लिए जो ब्रिक यूज़ की जाती है वो आपकी फर्स्ट क्लास होनी चाहिए, एज वेल एज उसका जो सरफेस होना चाहिए वो लुकिंग में अच्छा होना चाहिए, अपीयरेंस अच्छी होनी चाहिए, वो पैटर्न अच्छा दिखना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट होता है आपका टेस्ट करते हैं हम ब्रिक के ऊपर। तो सबसे पहला टेस्ट हम परफॉर्म करते हैं जिसको बोलते हैं एब्जॉर्प्शन टेस्ट। क्या होता है एब्जॉर्प्शन टेस्ट? इसके अंदर क्या करते हैं कि एक एक ईंट ले लिया आपने, उसको आप बाल्टी में मतलब उसका वेट कर लिया, एक ईंट ली उसका वेट कर लिया डब्ल्यू वन, उसको 24 घंटे के लिए 24 आवर्स के लिए एक पानी में डाल दिया और फिर उसका वेट किया तो डब्ल्यू टू आया। तो जो डिफरेंस होगा डब्ल्यू टू ज़्यादा होगा तो W two minus W one आना चाहिए ना, वो 20% आया ब्रिक के वेट का, तो वो फर्स्ट क्लास ब्रिक बोल दी जाती है। 22 या 21-22% आया तो ठीक है, 25% आया तो गुड। अगर 25% से ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है ना, ज़्यादा पानी पी रही है आपकी ब्रिक, तो this is the worst brick ever, क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा वॉइड है। तो इस तरीके से आपको समझना है। तो हमने कुछ रेंज रखी हुई है फर्स्ट और सेकंड और थर्ड की। अगर गुड ब्रिक के लिए कोई बोले कि फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए 20% वाटर एब्जॉर्प्शन इज गुड, समझ पा रहे हो, 20% वाटर एब्जॉर्प्शन इज गुड. 22 मतलब सेकंड क्लास, 25 जितना ज़्यादा पानी पीता जाएगा, वाटर एब्जॉर्प्शन जितना ज़्यादा होगा उतनी घटिया आपकी स्ट्रेंथ होगी। सीधी बात है कि वॉइड्स उतने ज़्यादा होंगे। 24 आवर्स के लिए है ये कंडीशन। नॉट मोर देन 20% से ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए ब्रिक को, फर्स्ट क्लास ब्रिक को। और जो सबसे बेस्ट ब्रिक होती है जिसको हैवी ड्यूटी ब्रिक बोलते हैं, उसको तो नहीं पीना चाहिए पानी, 5% तक पिएगी तो चलेगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से जितना ज़्यादा पानी पिएगी उतनी बेकार ब्रिक, बस सीधी बात। अब हम टेस्ट करते हैं उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को। कंप्रेसिव मतलब कि उसको जो अगर दबाया जाए तो कितनी स्ट्रेंथ को अपने ऊपर खींच सकती है। Let me zoom, what is the compressive? This is the UTM, universal testing machine. इसके बीच में ब्रिक को रखा जाता है और दबाया जाता है और वहाँ पर रीडिंग ली जाती है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में या फिर केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, जब हम ड्राई करते हैं ना, ड्राई करते हैं उस टाइम पे आपको कम से कम एक ब्रिक की स्ट्रेंथ कितनी होती है, 1.5 से लेके 2.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर तक उसकी स्ट्रेंथ मिल, मिल जाती है, ठीक है। अगर दुनिया में कोई भी ऐसी ब्रिक है जो ब्रिक बर्न होने के बाद में तीन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से पहले ही टूट जा रही है, तीन एम एम न्यूटन से पहले, मतलब साढ़े तीन टूटी तो गुड, तीन एम एम से पहले ही टूट जा रही है, तो ऐसी ब्रिक, ब्रिक नहीं है वो, ब्रिक के नाम पे गारा है, मतलब बेकार है, मड़ है बस वो एक। तो कम से कम तीन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, घटिया से घटिया वर्क करने के लिए तीन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर का फोर्स तो सहने की क्षमता होनी चाहिए ब्रिक के अंदर। I hope you got the point. तो ये आपको याद रखना है। तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मैंने बता ही दिया। अब बात करते हैं कि फर्स्ट क्लास ब्रिक 10.5 न्यूटन, मतलब ज़्यादा, जितना ज़्यादा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ सहन कर पाएगी ब्रिक उतनी अच्छी ब्रिक। 7.5 सेकंड क्लास, 5 और कम से कम 3.5 तो करनी ही करनी चाहिए, 3 तो करनी ही करनी चाहिए। तो फर्स्ट क्लास ब्रिक की को कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए, 10.5, इससे ज़्यादा हो तो भी ठीक है, लेकिन कम से कम, हम्म, नौ, इससे कम नहीं, कम से कम 10.5 इसकी स्ट्रेंथ होनी चाहिए। सेकंड क्लास के लिए 7.5 और 5.5 या 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, है ना, इतनी compressive strength first class brick के लिए याद रखना। और वाटर एब्जॉर्प्शन फर्स्ट क्लास के लिए कितना था, 20%, इससे ज़्यादा पानी पी रही है तो सेकंड क्लास में आ जाएगी, तो कि 22% होता है। 25% का मतलब है कि वो थर्ड क्लास ब्रिक है, और अगर आपकी 25 से ऊपर है तो हमको यूज़ नहीं करना उसको, समझ पा रहे हो ना। और 5% हैवी ड्यूटी ब्रिक के लिए होता है। तो ये होता है आपका not less than 10.5% compressive strength. Hardness क्या होती है आपको पता है, स्क्रैच अगर ना पड़े तो उसको हार्डनेस बोलते हैं। आपने नेल यहाँ पे रब किया, अगर स्क्रैच आ गया तो वो सॉफ्ट है। हार्डनेस अच्छी होनी चाहिए, नेल से आपको मार्क्स नहीं आने चाहिए। शेप और साइज कैसे टेस्ट करेंगे, हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि सारी जो ईंटें हैं वो सेम साइज की और सेम शेप की और उसकी जो एजेस होंगे वो शार्प एजेस की होनी चाहिए। ठीक पा, ठीक है, समझे। जो ब्रिक की जो स्टैंडर्ड साइज होती है वो कितनी होती है, 19 इंटू नाइन इंटू नाइन सेंटीमीटर, ये आपको याद रखना है। लेंथ, ब्रेथ और हाइट आप बोल सकते हो, इतनी लेंथ, इतनी आप विड्थ बोल सकते हो, इतनी हाइट होती है एक ब्रिक की। और I hope you got the point. Length, breadth और हाइट कैसे हम मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट होता है कि ब्रिक की शेप और साइज टेस्ट कैसे करते हैं। तो आप रैंडमली जाओ पूरे के पूरे स्टोर में से 20 ब्रिक उठाओ। 20 ब्रिक उठाने के बाद में एक इस तरीके से क्या बनाना है आपको, एक क्यूबॉइड बनाना है। 20 ब्रिक को एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से रख के एक क्यूबॉइड बना देना है। बना दिया क्यूबॉइड। क्यूबॉइड बनाने के बाद क्या करना है, what you need to do after making a cuboid with 20 brick, 20 BRICKS जो आपने ली उनको इस तरीके से मिला के रख देना है। What after this, इसके बाद क्या, अब हमको क्या करना है कि जो साइज आनी चाहिए ना, जो आपने क्यूबॉइड बनाना है, बनाया है बीस ब्रिक का, वो उसकी जो लेंथ आनी चाहिए वो 392 मतलब 400 सेंटीमीटर तक आनी चाहिए, और 186 उसकी मैक्सिमम विड्थ आनी चाहिए और 186 सेंटीमीटर उसकी हाइट आनी चाहिए। तो these are the standard size, 392 और 186, 186, मतलब 200, 200, 400, ऐसे याद रखो, ठीक है। तो ऐसे इसके स्टैंडर्ड वैल्यू आनी चाहिए। कलर कैसे चेक करेंगे, देखो आपने आंखों से देखना है, और ये इसका जो कलर होना चाहिए रेडिश ब्राउन होना चाहिए यार, बस ऐसे ही चेक कर लेंगे। साउंडनेस, अब देखो साउंडनेस सीमेंट में बोला जाता है वॉल्यूमेट्रिक चेंजेस को, लेकिन यहाँ पे साउंडनेस का मतलब किससे है, साउंड से ही है। मतलब क्या है, अगर आपने दो ईंटों को एक दूसरे से स्टक किया, भिड़ाया, तो मेटेलिक साउंड प्रोड्यूस हो रही है, तो गुड ब्रिक। स्ट्रक्चर देखने के लिए क्या करना है आपको, तोड़ देनी है एक ब्रिक को एक मीटर से ऊंचाई, एक मीटर से ज़्यादा ऊंचे से गिरा के तोड़ना है। तोड़ने के बाद में बीच से देखना है कि कोई लम्स नहीं होने चाहिए, होमोजीनियस आपका स्ट्रक्चर होना चाहिए। उसके बाद एफ्लोरेसेंस क्या होती है, एफ्लोरेसेंस मैंने आपको बताया कि जो एल्कलीज प्रेजेंट होते हैं, जो सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं ब्रिक के अंदर, उसकी वजह से सफ़ेद सफ़ेद धब्बे आ जाते हैं, उनको ही हम एफ्लोरेसेंस बोलते हैं। Let me zoom for you. देखो ये जो देख पा रहे हो ब्रिक है, इस पर स्टेन आ जाता है, वाइट वाइट कलर के धब्बे आ जाते हैं। अभी इसकी जो एफ्लोरेसेंस की वैल्यू होती है वो कितनी कितनी होनी चाहिए वो देखना ज़रूरी है। देखो अगर आपने एक ब्रिक ली, उसके, उसको आपने 24 आवर्स के लिए पानी में रखा और निकाला, और उसके अंदर जो वाइट वाइट कलर का जो धब्बा था वो 10% उसकी सरफेस पे आ रहा है, चलेगा, मतलब स्लाइटली ठीक है। 10 से 50% तक आ रहा है, 50% तक वाइट आ रही है तो, तो भी ठीक है, लेकिन 50 से ऊपर जाते ही नहीं यूज़ करना हमें, ये हैवी है, सीरियस कंडीशन है, एफ्लोरेसेंस बहुत ज़्यादा है, तो 10 से 50% तक चलेगा, बोल सकते हो 0 से 50% तक एफ्लोरेसेंस चलेगा, आ, उसको आप ओके करके आगे प्रोसीड कर दोगे। लेकिन 50 से ज़्यादा अगर एफ्लोरेसेंस है, 50% से ज़्यादा सरफेस पे एफ्लोरेसेंस है, तो फिर नहीं चलेगा यार, ठीक है। तो 10 से 50% is good, but more than 50 is not good. I hope you got the point what is the what I want to say here, कि 10 से 50%, देखो 10 तो वेरी नाइस, उससे कम वेरी वेरी नाइस, लेकिन 10 मैक्सिमम है, ठीक है। सरफेस कितना कवर कर रहा है। अब हम बात करेंगे कि ऐसी क्ले बनाने के बारे में जो कि आग से हमें बचाएगी। मतलब ईंट बनाने से पहले क्ले बनाते हैं, तो ऐसी क्ले बनाओ जो जिससे जो ईंट बने वो आग में ना जले। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि एल्यूमिना को बढ़ा दो, 35 तक बढ़ा दो और लाइम को कम कर दो, तो क्या होगा, तो आपकी एक ऐसी क्ले बन के आएगी जिससे जो ब्रिक बनेगी वो बेस्ट होगी, मतलब फायर रेजिस्टेंस होगी।
तो फायर रेजिस्टेंस ब्रिक का जो वाटर एब्जॉर्प्शन होता है वो सिर्फ और सिर्फ कितना होना होता है, पाँच से दस। मैंने बताया जितना कम पानी पिएगा उतना बेस्ट आपकी ब्रिक होगी। फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए कितना वाटर एब्जॉर्प्शन था आपका, twenty percent. Second class brick के लिए कितना वाटर एब्जॉर्ब हुआ था, कितना, what was the water absorption rate, या तो ट्वेंटी वन से लेके ट्वेंटी टू परसेंट तक वाटर एब्जॉर्प्शन था। थर्ड क्लास ब्रिक के लिए वाटर एब्जॉर्प्शन कितना होता है, थर्ड क्लास ब्रिक के लिए आप बोल सकते हो कि ट्वेंटी फाइव परसेंट। अगर इससे ज़्यादा वाटर एब्जॉर्ब कर रही है तो ब्रिक को फेंक दो बाहर। लेकिन जो हैवी ड्यूटी ब्रिक होती हैं, जैसे कि फायर के लिए ब्रिक, ऐसी ब्रिक्स को हैवी ड्यूटी ब्रिक्स ही बोलती हैं, वो पाँच परसेंट से लेकर दस परसेंट या पाँच परसेंट तक ही आपका वाटर एब्जॉर्ब करेंगे। जितना कम पानी पिएगा उतनी अच्छी ब्रिक होगी, सीधी बात है। ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे देखो हाई फायर के लिए हाई रेजिस्टेंस टू फायर कितना दे सकती है। एक ब्रिक है जो कि सोलह सौ अठहत्तर डिग्री सेल्सियस पे भी नहीं जल रही है, तो इसको हाई रेजिस्टेंस रेजिस्टिव ब्रिक बोलेंगे। इसको आप सत्रह सौ भी मान सकते हो, ठीक है, इसको आप पंद्रह सौ मान सकते हो, ठीक है, इसको पंद्रह सौ मान सकते हो, एग्जैक्ट वैल्यू याद रखने की जरूरत नहीं है। इसको नाइन हंड्रेड भी मान सकते हो। तो नाइन हंड्रेड से लेकर सत्रह सौ तक आपको वैल्यू मिल जाती है, नौ सौ, पंद्रह सौ, सत्रह सौ। सत्रह सौ डिग्री अगर आपका बर्न नहीं हो रही है ब्रिक तो हाई रेटेड ब्रिक, पंद्रह सौ तक नहीं हो रही तो मीडियम रेटेड, लो रेटेड का मतलब है नौ हंड्रेड तक नहीं हो रही तो लो रेटेड ब्रिक। तो some important point which you have to remember, जो ब्रिक होती है उसकी जो मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होनी चाहिए वो three point five newton per M M square होनी चाहिए। Standard size of a brick होनी चाहिए nineteen centimetre into nine centimetre into nine centimetre, length breadth और हाइट। और एक, एक मीटर का अगर आपने क्यूब बनाया ब्रिक से तो जिसका वेट होना चाहिए वो अट्ठारह सौ के जी होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा एक ब्रिक की जो वेट होता है वो आपको पता है साढ़े तीन के जी तक होता है, थ्री पॉइंट फाइव के जी तक होता है, तीन के जी से साढ़े तीन के जी तक होता है। कन्वेंशनल साइज होता है जो कि आपको बिल्कुल याद नहीं रखना है, बिल्कुल भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। फ्रॉक क्या होता है, ईंट के बीच में कुछ ऐसा इच्छा, एक ऐसा हिस्सा देखा होगा आप लोगों ने, लुक लाइक this, कुछ ऐसा दिखता है, तो इसको ही बोलते हैं फ्रॉक। इसकी जो लेंथ ब्रेथ और हाइट होती है, देखो इसकी जो लेंथ होती है वो दस होती है, ब्रेथ होती है वो चार होती है, और डेप्थ कभी-कभी एक होती है, कहीं-कहीं पे आपको दो भी लिखा मिल जाएगा। तो या तो एक जहाँ मिले वो भी ठीक है, और एक और दो दोनों मिल जाए तो एक वाला आपको ठीक करना है। तो फ्रॉग क्यों बनाया जाता है, एक स्ट्रेंथ, शियर स्ट्रेंथ देने के लिए, चिपक सके दो ईंटें एक दूसरे से। अब टाइप ऑफ ब्रिक, ब्रिक की तरफ बढ़ते हैं कि कितने तरीके की ब्रिक्स आपको मिल, मिल सकती है। पहली होती है बुल नोज ब्रिक, मतलब एक तरफ एक किनारा उसका कैसा हो, कर्व शेप में हो, कुछ ऐसा कर्व शेप में अगर एक किनारा है किसी ब्रिक का, वहाँ पे कहाँ यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने घर बनाया, घर का ये दरवाज़ा है और ये है इस तरीके से घर का बाहर का एक्सटीरियर वॉल, तो ये वाला जो पार्ट है ना ये नुकीला नहीं होना चाहिए, तो इसको क्या बोलते हैं, कॉर्नर्स को क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल कॉर्नर्स को क्या बोलते हैं, क्यूयोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्यूयोन।
Q U O I N, quoin बोलते हैं, ये मैंने यहाँ पे लिखा भी है Q U O I N. तो एक्सटर्नल कॉर्नर्स को, तो ऐसे कॉर्नर शार्प ना हो इसलिए हम यहाँ पे बुल नोज ब्रिक का यूज़ करते हैं, ये वाला हिस्सा यहाँ पे आ जाना चाहिए। तो क्यून याद रखना है क्या होता है। नेक्स्ट होता है काउ नोज, ये दोनों तरफ से ही कर्व होता है। नेक्स्ट चैनल ब्रिक जो होती है वो पानी को बहने के लिए बनाई जाती है। रोड पे आपने एक मान लो पेवमेंट ही पूरी ब्रिक की बना रखी है, लेकिन यहाँ से पानी बहना चाहिए तो आप बीच में चैनल ब्रिक बना दोगे, चैनल ब्रिक के बीच में डिप्रेशन होता है एक। नेक्स्ट होता है आपका कॉपिंग ब्रिक। कॉपिंग ब्रिक एक ऐसी ब्रिक होती है जो कि एक कॉप प्रोवाइड करती है। कॉपिंग मतलब होता है कि कर्व प्रोवाइड करती है। तो इसमें एक हाफ सर्कल ब्रिक भी होती है, सेमी सर्कल ब्रिक बोलते हैं, और एक तरीके से सैडल ब्रिक होती है। सैडल बैक का मतलब उठी हुई ऊँट जैसी उठी हुई कुबड़ आप बोल सकते हो, ऐसी एक ब्रिक होती है। तो सैडल याद रखना है, कॉपिंग याद रखना है। कॉपिंग मतलब एक तरफ से डिजाइन वाली ब्रिक। नेक्स्ट होता है होलो ब्रिक, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ ऐसी दिखाई देती है। ये ये इसका जो वेट होता है वो वन थर्ड होता है आपके ट्रेडिशनल ब्रिक के वेट का, और बहुत ज़्यादा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ देती है और हीट ट्रांसफ़र नहीं होने देती। क्यों? होलो है भाई बीच में से। तो कहाँ यूज़ करते हैं? जहाँ पे आपको हीट साउंड इससे रेजिस्टिविटी चाहिए तो वहाँ पे यूज़ करते हैं। आजकल बहुत यूज़ कर रहे हैं इसको हम। उसके बाद में होलो ब्रिक के बारे में और जानकारी मैं बता दे सकता हूँ। पार्टीशन वॉल में ही इसको यूज़ करना है, ऐसी जगह यूज़ नहीं करना है जब बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेंथ चाहिए, स्ट्रेंथ चाहिए। अभी मैंने बताया था पेवमेंट बनाने के लिए, मतलब आपको ज़मीन पे बिछाने के लिए ब्रिक चाहिए तो आप पेविंग ब्रिक यूज़ करोगे। इसको बनाते टाइम पे आयरन की मात्रा बढ़ा दोगे। वैसे आयरन की मात्रा पाँच से छः होती है, यहाँ पे छः से दस परसेंट तक बढ़ा दोगे। आयरन की मात्रा बढ़ाने से क्या होता है, आयरन की मात्रा बढ़ाने से स्ट्रेंथ मतलब एक तरीके से पार्टिकल्स बिखर के दूर नहीं जा पाते हैं। तो यही करना है आपको पेविंग ब्रिक के अंदर। पेविंग ब्रिक के बारे में मैंने बता दिया कि स्लिपरी नहीं होती है, डिज़ाइन भी होता है कई जगह। अब आती है परफोरेटेड ब्रिक। ये ऐसी ब्रिक होती है जिनको जहाँ पे कई बार हम आ, इसका ये जो हिस्सा होता है वो परफोरेटेड होता है। ज़रूरी नहीं है सर्कुलर शेप में हो, कई कई जगह आपको स्क्वायर में भी मिलेगा, कहीं कहीं पे आपको ट्रायंगल शेप में भी मिलेगा। Let me zoom for you. कुछ जगह आपको ट्रायंगल में भी मिल सकता है ये हिस्सा, सिलेंड्रिकल भी मिल सकता है, what ever you want यहाँ पे मिल सकता है। ब्रिक सिलेंड्रिकल होल होता है, इसमें आप स्ट्रेंथ दे सकते हो। कैसी स्ट्रेंथ दे सकते हो? आपको एक रेनफोर्समेंट स्ट्रेंथ मिल सकती है। अगर आपको यहाँ पे सरिये डालना है तो आप सरिये डाल सकते हो इस ब्रिक के अंदर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद में fly ash brick. Fly ash क्या होता है? जैसे बहुत बड़ा कोई एक थर्मल पावर प्लांट है, वहाँ पे जो चीज़ें जल जाती है, कोयला जल गया, उसकी जो राख बचती है उसको फ्लाई ऐश बोलते हैं। इस फ्लाई ऐश और सीमेंट और पानी को मिला के हम एक क्या बनाते हैं, ब्रिक। ये लाइट वेट ब्रिक होती है, इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, वाटर एब्जॉर्प्शन सबसे कम होती है। मतलब बोल दो कि पुरानी वाली जो ईंट थी उससे अच्छी ईंट होती है ये। आजकल हम यही यूज़ कर रहे हैं।
Fly ash brick high fire insulation होता है, हाई स्ट्रेंथ होती है, यूनिफॉर्म शेप होती है, जॉइंट्स अच्छा होता है इनका, प्लास्टर भी अच्छा हो पाता है इन पे, लोअर वाटर पेनिट्रेशन होता है, मतलब पानी सरता नहीं है इनके अंदर से। Does not require the soaking before the masonry construction, मतलब इनको पानी में डालने की ज़रूरत नहीं होती, सीधा आप लगा सकते हो। तो I hope you got the point. तो ये आपके फ्लाई ऐश तक हो गया। इसके बाद में हम देखेंगे, इसके बाद देखेंगे अभी तक हमने क्या क्या देखा, फटाफट देखो। ब्रिक के अंदर एलुमिना होता है, सब सिलिका सबसे ज़्यादा होता है पचास से साठ परसेंट तक, एलुमिना बीस से तीस परसेंट तक, आयरन ऑक्साइड पाँच से छः परसेंट तक, और लाइम चार से पाँच परसेंट तक, और मैग्नीशिया एक परसेंट से कम होता है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ये चीज़ें नहीं भूलनी है। एलुमिना और सिलिका सबका हमने देखा। अब हम ब्रिक तो बना ली, ब्रिक टेस्ट भी कर ली, ब्रिक टाइप ऑफ ब्रिक भी पढ़ ली। अब BRICKS को हम दीवार बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो जब दीवार बनाते हैं तो हमें कुछ पैटर्न फॉलो करते हैं, पैटर्न्स को ही हम मसनरी बोलते हैं, ब्रिक मसनरी। तो बहुत तरीके की ब्रिक बनाने के तरीके होते हैं। सबसे पहले ब्रिक को समझते हैं। एक ब्रिक को तीन तीन पार्ट में बांटा गया है, एक तीन हिस्से होते हैं, तीन तरीके होते हैं। ऊपर वाले को बीईडी बेड बोलते हैं, सामने वाले को छोटे वाले हिस्से को इसको हेडर बोलते हैं, और इधर वाले को स्ट्रेचर बोलते हैं। याद रखना है, भूलना नहीं है बिल्कुल भी। ऊपर वाले को बेड, सामने वाले को हेड, इधर वाले को स्ट्रेचर। स्ट्रेचर को तो बिल्कुल नहीं भूलना। ऊपर देखो बेड्स होते हैं ना, इस तरीके से याद रखो, बेड और स्ट्रेचर वगैरह वगैरह। अगर मैंने एक ब्रिक ली और एक ब्रिक को, ये ब्रिक ली मैंने, एक ब्रिक को ऐसे काट दिया, तो जो बचा हुआ हिस्सा होगा इसको हम क्लोजर बोलेंगे। This part is known as the closure, this part is known as the closure. मतलब लेंथ के अलोंग अगर मैं ब्रिक को काट देता हूं तो बचे हुए पार्ट को मैं क्या बोल देता हूं, क्लोजर बोल देता हूं जी। क्या बोल देता हूं, क्लोजर बोल देता हूं। That's it. अगर मैंने विड्थ के अलोंग काट दी, ये ब्रिक थी, एक ब्रिक थी, इस ब्रिक को ऐसे ना काट के मैंने ऐसे काट दिया, तो जो ये बचा हुआ हिस्सा होगा इसको मैं बैट बोलूंगा। क्या बोलूंगा, बैट बोलूंगा। तो कुछ ऐसा काटने के बाद में ऐसा आपको मिलेगा। तो this is called the bat. Next होता है आपका क्यून। और आई ऑलरेडी टोल्ड you कि आपका कोई एक घर है, इस घर के कॉर्नर पे जो कंस्ट्रक्शन होता है आउटर, इसको इसको ही हम क्या बोलते हैं, Q U O I N, quoin. ठीक है, इस पे हम बुल नोज यूज करते हैं कि काउ नोज, आप कमेंट बॉक्स में बताओ। ठीक है, टाइप ऑफ क्लोजर कितने तरीके के होते हैं, क्लोजर मैंने बताया अभी आपको क्लोजर क्या होता है। ठीक है, सबसे पहला होता है आपका क्वीन क्लोजर। क्वीन क्लोजर मतलब ये एक ब्रिक है, इस ब्रिक को जस्ट मैं आधा कर दूं, क्या कर दूं, जस्ट मैं हाफ कर दूं, क्या कर दूं, जस्ट आधा कर दूं अगर मैं, तो इसको ही बोलेंगे क्या, क्वीन क्लोजर। क्या बोलेंगे, क्वीन क्लोजर बोलेंगे। ये पूरी ब्रिक थी, ये कंप्लीट एक ब्रिक थी, इसको मैंने आधा कर दिया। This brick is known as the queen closure. यहाँ पे लगा देते हैं हम जब मसनरी करते हैं।
अगर मैंने जो क्वीन क्लोजर काटा था उसको मैंने काट दिया इस तरीके से आधा, तो ये आ जाएगा क्वार्टर क्वीन, है ना। हाफ क्वीन क्लोजर तो सबको पता है, हाफ क्वीन मतलब जो क्वीन क्लोजर होता है वो अपने आप में ही हाफ क्वीन होता है। इसको भी अगर मैंने यहाँ से काट दिया तो ये जो बचेगा हिस्सा, इसको हम बोलेंगे क्वार्टर क्वीन क्लोजर, ठीक है। नेक्स्ट होता है क्वार्टर क्वीन क्लोजर, बता दिया मैंने आपको। उसके बाद होता है किंग क्लोजर। किंग क्लोजर कुछ नहीं होता, कुछ ऐसा दिखता है, कॉर्नर काट, कॉर्नर काट दो, मतलब एक ब्रिक है, एक ब्रिक के अगर मैं कॉर्नर को काट दूँ, इस पार्ट को अगर मैं काट दूँ इस तरीके से, इस पार्ट को मैं काट के हटा दूँ, तो this part is the remaining part will be known as what, the king closure. I hope you got the point what is the meaning of king, king closure. Next होता है बेवेल्ड क्लोजर। बेवेल्ड, बेवेल्ड शब्द का मतलब समझना है आपको। बेवेल्ड शब्द का मतलब होता है कि तिरछा काट देना, किसी चीज को तिरछा काट देना। अभी किंग क्लोजर क्या था, किंग क्लोजर में हमने एक ब्रिक थी, इस ब्रिक को हमने कुछ ऐसा काटा, लेंथ के और विड्थ के मिड पॉइंट से काटा। बेवेल्ड शब्द का मतलब होता है कि बस बढ़ा देना चीज़ों को, यहाँ से ना काट के पूरा यहाँ से काट देना, इसको बेवेल्ड बोलते हैं, बेवलिंग बोलते हैं, ठीक है। तो it is the form of king closure. अब मैं आपको अंतर समझा देता हूँ। एक होता है माइट्रेट क्लोजर। माइट्रेट क्लोजर में अब बैट को काटते हो, बैट को बेवल्ड कर देते हो क्या, बैट को। अब पूरा तीनों को समझो ध्यान से। किंग क्लोजर में एक कोना काट के लिया, लेंथ का मिड पॉइंट और विड्थ का मिड पॉइंट। बेवेल्ड में क्या किया आपने, लेंथ के मिड पॉइंट को बिल्कुल लास्ट में ले गए आप, this is called the bevelled closure. लेकिन अगर आपने विड्थ के मिड पॉइंट से पीछे चले गए और वहां से काट दिया तो उसको हम माइट्रेट क्लोजर बोलते हैं। समझ पा रहे हो, किंग क्लोजर से ही निकले हैं ये दोनों, किंग क्लोजर का ही मॉडिफाई रूप है। किंग क्लोजर मतलब कोना काटना बीच से। अगर मैं लेंथ के अलोंग आगे चला जाऊं तो उसको क्या बोल देंगे, बेवल्ड क्लोजर। अगर मैं विड्थ के अलोंग, देखो यहाँ से की जगह मैं यहाँ से काट दूं तो इसको माइट्रेट क्लोजर बोलेंगे। Let me zoom for you, ध्यान से देखो। किंग क्लोजर मतलब दोनों का मिड पॉइंट। अगर मैं लेंथ को यहाँ की जगह यहाँ पे ले जाऊं तो उसको बोलेंगे बेवेल्ड। अगर मैं विड्थ को यहाँ की जगह यहाँ ले जाऊं किंग क्लोजर में तो उसको बोलेंगे mitrette closure. I hope you got the point. Next हम चलते हैं टाइप ऑफ बैट BRICKS. पहला हाफ बैट, मतलब एक ब्रिक को बिल्कुल बीच से काट देना, इसको हाफ बैट बोलते हैं। द क्वार्टर बैट मतलब हाफ, एक तो होता है देखो ये हो गया हाफ, ठीक है। थ्री क्वार्टर का मतलब होता है कि एक ब्रिक को बराबर तीन हिस्सों में बांटो और उसमें से एक हिस्सा बाहर निकाल दो, इसको बाहर निकाल दो। जो बचा हुआ हिस्सा होगा, the remaining part will be known as the three quarter bat brick. I hope you got the point. Three quarter bat brick का मतलब क्या हुआ। नेक्स्ट होता है बेवेल्ड बैट। बैट का मतलब मैंने आपको समझाया था क्या होता है। देखो बैट का मतलब होता है इसको मैंने काटा, इसको मैंने काटा, काटने के बाद में मेरे पास में ये हिस्सा आ गया इस तरीके से। बेवेल्ड का मतलब होता है कि इसको भी मैंने बीच से काट दिया अलोंग द लेंथ। तो this remaining part is known as the bevelled. I hope you got the point. Bevelled का मतलब होता है कॉर्नर से काट देना। अब हम इंग्लिश बॉन्डिंग करेंगे, फ्लेमिश बॉन्डिंग करेंगे। अब हम ईंटों को एक दूसरे के ऊपर जमाएंगे। तो सबसे पहले हम जो सीखते हैं वो सीखते हैं इंग्लिश बॉन्डिंग के बारे में। क्या होता है इसके अंदर, कैसे काम करती है, देखो ये मैं समझा देता हूँ। सबसे पहले जो लेयर बिछाते हैं वो आप स्ट्रेचर की बिछाते हो। सबसे पहले मान लो किसी ने, इंसान ने ब्रिक बनाने के बाद में कुछ ऐसा जमाया होगा, ईंटे के ऊपर ईंटे, स्ट्रेचर के ऊपर स्ट्रेचर, स्ट्रेचर के ऊपर स्ट्रेचर, ये स्ट्रेचर है, स्ट्रेचर है, स्ट्रेचर है, स्ट्रेचर है। फिर दोबारा से दूसरी लेयर भी स्ट्रेचर की बना दी होगी, फिर स्ट्रेचर की बना दी होगी, स्ट्रेचर की बना दी होगी, फिर स्ट्रेचर की बना दी होगी, stretcher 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 stretcher. लेकिन क्या हुआ होगा, अगर ऐसे आप करते जाओगे करते जाओगे, स्ट्रेचर के ऊपर स्ट्रेचर रखते जाओगे, तो जो लाइन है, जो एंड है, वो क्या हो रहे हैं, इंक्लाइन हो रहे हैं। अगर एक लात मारोगे तो ये निकल के बाहर चला जाएगा, ये निकल के बाहर चला जाएगा। तो एक मजबूती नहीं मिल रही, एक बॉन्ड नहीं मिल रहा था। तो इसको ही मजबूती देने के लिए सबसे पहले जो बॉन्डिंग आई वो आई इंग्लिश बॉन्डिंग। इसमें क्या होता है कि नीचे नीचे हम सबसे पहले स्ट्रेचर रखते हैं, स्ट्रेचर का एक लेयर बिछा देते हैं पूरा, stretcher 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 stretcher. और दूसरी जो लेयर होती है उसके अंदर हम स्ट्रेचर नहीं रखते हैं, उसके अंदर हम हेडर रखते हैं, हेडर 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 हेडर, इस तरीके से। अब आप बोलोगे एक लेयर स्ट्रेचर की लगाएंगे, एक लेयर आप हेडर की लगाओगे। अच्छा, अगर ऐसा ही करना है, अगर ऐसा ही करना है तो भी तो यहाँ पे इंक्लाइन हो रहा है। तो हम यही बचाने के लिए हम क्या करते हैं, एक क्वीन क्वीन क्लोजर लगा देते हैं बीच में, एक क्वीन क्लोजर वन फोर्थ लगा देते हैं, एक क्वीन क्लोजर लगा देते हैं बीच में। फिर हम स्ट्रेचर और हेडर, स्ट्रेचर और हेडर की लेयर ऑल्टरनेट पे लगा देते हैं एक दूसरे के ऊपर। सबसे ज़्यादा मजबूत जो बॉन्डिंग होती है वो इंग्लिश बॉन्डिंग होती है। सबसे सुंदर जो मजबूती होती है वो आपकी फ्लेमिश बॉन्डिंग की होती है। फ्लेमिश बॉन्डिंग कुछ ऐसी दिखती है। क्या होता है इसमें, एक ऑल्टरनेट पे आप हेडर और स्ट्रेचर लगाते हो, मतलब कि ये स्ट्रेचर है फिर हेडर है, फिर स्ट्रेचर है फिर हेडर है, फिर स्ट्रेचर है फिर हेडर है। तो यहाँ पे भी कंटिन्यूटी को तोड़ने के लिए यहाँ पे भी किंग क्लोजर, क्वीन क्लोजर लगा दिया जाता है। क्वीन क्लोजर यहाँ पे भी लगाने की ज़रूरत पड़ती है। सीधी बात यह है कि हम ये कोशिश करते हैं कि जो लाइन है वर्टिकल वो एक अलाइनमेंट में नहीं आनी चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि इसको दूर दूर रख के करते हैं, मतलब कि चीज़ें दूर दूर होनी चाहिए। I hope you got the point.
नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ पे। फ्लेमिश बॉन्ड जो होता है वो दिखने में सबसे अच्छा होता है, लेकिन स्ट्रेंथ तो इंग्लिश बॉन्ड की ही सबसे ज़्यादा होती है। अब स्ट्रेचर बॉन्डिंग क्या होती है? सिर्फ स्ट्रेचर स्ट्रेचर की मदद से लगाई जाने वाली बॉन्डिंग को हम स्ट्रेचर बॉन्डिंग रखते हैं। इसके अंदर क्या होता है कि जो स्ट्रेचर होता है उसको ये स्ट्रेचर रखा, let me change the colour for you, यहाँ पे स्ट्रेचर, यहाँ पे stretcher, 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 stretcher. लेकिन अगर मैं दोबारा स्ट्रेचर रखता तो उससे क्या होता, प्रॉब्लम आ जाती। तो मैंने एक स्टार्टिंग में हर जगह हाफ बैट लगा दिया, जिससे कोऑर्डिनेशन चेंज हो गया। तो हेडर की भी बॉन्डिंग होती है कि हर जगह आपको क्या लगाना है, header, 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 header. लेकिन इसके भी कोऑर्डिनेशन को तोड़ने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक स्ट्रेचर लगाऊंगा स्टार्टिंग में, यहाँ पे स्ट्रेचर लगा दिया तो यहाँ पे क्या होगा, एक कंटिन्यूटी टूट जाएगी, तो स्ट्रेचर यहाँ पे लगा देना है। तो सबसे मजबूत कौन होता है, सबसे इंग्लिश बॉन्ड सबसे मजबूत होता है, सबसे पुराना बॉन्ड भी वही माना जाता है। तो I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा स्ट्रेचर और हेडर के बारे में। BRICKS के अंदर डिफेक्ट्स होते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट इफेक्ट डिफेक्ट जो आपको देखने को मिलेगा वो यही है, चफ्स। चफ्स क्या होते हैं, मान लो आपने गरम गरम ईंटें निकाली, गरम गरम ईंट निकाल के आपने रखी है खुले में और अचानक से हो गई बरसात, तो ईंटें क्या हो जाती है, मुड़ जाती हैं, ऐसे अजीब सी हो जाती हैं, तो इसको ही हम बोलते हैं चफ। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है चफ। बाकी तो सब मैंने ऐसे ही दिया हुआ है। ब्लैक और क्या होता है, जैसे defect due to the improper burning, है ना, तो याद रखना है कि काले कलर के धब्बे हो जाना अच्छे से नहीं तपाने पे। ब्लोटिंग मतलब फूल जाना, ईंटों का फूल जाना। उसके बाद में ओवर बर्निंग क्या होता है, ज़्यादा जला देना, डिज़ाइन ख़राब हो जाती है। अंडर बर्निंग मतलब बहुत कम जला तपाना। ब्लोटिंग मतलब फूल जाना। ब्लैक कोर मैंने बताया था अभी आपको, ठीक है। Efflorescence I already told you. अब आप मुझे बताओगे कि एफ्लोरेसेंस की रेंज कितनी कितनी होती है, तो मैंने बताया था कि टेन परसेंट सरफेस पे अगर एफ्लोरेसेंस है तो नॉर्मल होता है, बिल्कुल भी ना हो तो वेरी गुड। दस से पचास परसेंट एरिया पे है तो मॉडरेट होता है। अगर पचास परसेंट से ज़्यादा है तो आप यूज़ नहीं करते हो, एरिया की बात हो रही है। और ब्रिक स्पेलिंग क्या होता है, ब्रिक स्पेलिंग का मतलब होता है irregular portion, break away of fall off, heating of the water inside the brick is cause the spalling, मतलब कि अंदर पानी प्रेजेंट है, धीरे धीरे गर्म होता है तो स्पेलिंग आपको देता है। चफ्स मैंने बता ही चुका। स्पॉट क्या होते हैं, आपने देखा होगा एक बिल्डिंग बनती है गांव में, पुरानी होने के बाद में उसमें काले काले ऐसे धब्बे आ जाते हैं, इसको ही हम स्पॉट्स बोलते हैं। क्यों होते हैं spots? It's dark spot on the brick surface, the presence of iron sulphide. Clay के अंदर अगर आयरन ज़्यादा है तो आ जाता है ये। लेमिनेशन ब्रिक क्या होती है, मतलब ब्रिक का फूल के ऊपर की पपड़ी को हटा देना। स्लम्प ब्रिक शेप आपने देखा होगा, अगर आपने ड्राई नहीं किया, मतलब ब्रिक को सुखाया नहीं आपने वेदर में, और सीधा ले जाके क्ले को किस में डाल दिया आपने बर्निंग के लिए, तो जो इरेगुलरिटी शेप आ जाता है, कहीं से ऊंचा कहीं से नीचा, टेढ़ा मेढ़ा। अब स्पेशल टाइप की कुछ BRICKS होती हैं, जिसमें सबसे पहले टाइप की होती है स्क्विंट ब्रिक। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैंने आपको बताने के लिए कि ऐसी मुड़ाई पे अगर आपको ब्रिक लगानी है तो यहाँ से कट करके यहाँ से कट करके लगाते हैं, जो कम्प्लीटली स्क्विंट होती है। स्क्विंट मतलब ना तो complete triangle, it's like pentagon type होती है। कैंट ब्रिक होती है। कैंट ब्रिक का मतलब होता है कि एक पूरी ब्रिक है, इसको यहाँ से और यहाँ से कट कर दो, तो जो रिमेनिंग पार्ट बचेगा उसको हम कैंट ब्रिक बोलते हैं। कहाँ यूज़ करते हैं? जो मैक्सिमम जो आप कहीं पे भी डिज़ाइन बनाने के लिए, एस्थेटिक लुक के लिए आप यूज़ करते हो इसको, तो कैंट ब्रिक का मतलब भी समझ आएगा। यह आपका कंप्लीट ब्रिक था, ठीक है, कंप्लीट ब्रिक था। If you have any doubt please let me know in the comment section. Thank you everybody.